कृष्णा राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखेंगे शरद पूर्णिमा पूजा के लिए हमें कौन से कौन सी सामग्री की आवश्यकता पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले देखिए, शरद पूर्णिमा की जब पूजा होती है तो हम माता लक्ष्मी जी सहित भगवान श्री विष्णु जी की पूजन करते हैं। तो अगर आपके पास फोटो है या मूर्ति है, आप भगवान श्री विष्णु जी और माता लक्ष्मी की मूर्ति ले लीजिए। इसके बाद देखिए आपको चाहिए गणेश जी की मूर्ति और फिर कुबेर जी की मूर्ति। तो अगर आपके पास इनमें से कोई भी मूर्ति नहीं है तो आप चार सुपारी ले सकते हैं और चार सुपारी को भी इनके स्वरूप प्रतीक मानकर बैठाकर पूजा कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको लेनी है चावल। चावल आपको थोड़ा ज्यादा मात्रा में लेना है। हमें इसमें कलश स्थापना अगर आप करते हैं तो उसमें चावल लगेगा, दीप कलश की स्थापना करेंगे तो उसमें भी लगेगा और साथ में चंद्र भगवान का जो हम स्थापना करते हैं उसके लिए भी चावल लगेगा। चावल टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। और इसके बाद देखिए चावल के बाद हमें कलश स्थापना अगर आप करते हैं तो कौन से कौन से सामग्री हमें लगती है। तो इस दिन दीप कलश की स्थापना होता है। कई लोग इस दिन नारियल के श्री कलश की स्थापना करते हैं। तो सबसे पहले देखिए एक कलश हमने ले लिया है, इस तरह का कोई भी पीतल या तांबे का कलश आप ले लीजिए। और इसके बाद देखिए कलश स्थापना के लिए आप लोगों को कई बार मैंने दिखाया, एक हल्दी की गांठ, लौंग, सुपारी, इलायची, एक रुपया का कॉइन और कोई भी गोल्ड, सोना, चांदी कुछ भी हो वो जरूर रख लीजिए। लक्ष्मी प्राप्ति के लिए जब हम कलश स्थापना करते हैं ना तो ये सब सामग्री बहुत आवश्यक हो जाता है। फिर एक पात्र में हम चावल भर लेंगे और फिर एक दीप कलश की स्थापना करेंगे तो एक दीप तिल की तेल का या घी का एक दीपक हम रेडी करेंगे। कलश के लिए हमें पाँच, सात या ग्यारह आम या अशोक के पत्ते चाहिए। माता लक्ष्मी के पान के पत्ते बहुत प्रिय होता है तो आप पान के पत्ते जरूर ले लीजिए, कुछ फूल ले लीजिए। माता लक्ष्मी के लिए अगर आप लाल फूल, गुलाब के फूल मिल जाए तो सबसे अच्छा है, नहीं भी मिल पाता है तो पीला फूल आप ले सकते हैं। भगवान श्री विष्णु जी को चंदन बहुत प्रिय है तो आपके पास जिस प्रकार के भी चंदन है ले सकते हैं। और इस प्रकार का अगर ओरिजिनल चंदन आपका है तो यही लीजिए, सबसे बेस्ट होता है क्योंकि ये ओरिजिनल होता है, इसमें कोई मिलावटी नहीं रहती है। ठीक है, ये मैंने पूर्ण पात्र लिया है और पूर्ण पात्र से इसी से मैं जो है ना वो दीप कलश की स्थापना करूंगी। इसके बाद देखिए भोग प्रसाद में हमें आज के दिन जो ना खीर जरूर बनाना होता है, लेकिन इस बार का देखो दूसरे दिन, दूसरे बार शरद पूर्णिमा में हम क्या करते हैं, पूरे रात भर खीर को हम रखते हैं चंद्रमा के रोशनी के नीचे और फिर बाद में अगले दिन भोग लगाकर फिर खीर को ग्रहण करते हैं। इस बार ऐसा नहीं होगा, लेकिन फिर भी हम सुबेरे खीर बनाएंगे, भगवान को भोग जरूर चढ़ाएंगे और चंद्रमा के रोशनी में इस बार खीर नहीं रखा जाएगा, लेकिन हर बार बाकी बार रखा जाता है। इसके अलावा आप केला या कोई भी मौसमी फल का भोग लगा सकते हैं। पूजा सामग्री में हमें एक घी का या तिल का तेल का दीपक जरूर लेनी है, धूप लेनी है और साथ में देखिए एक लोटा जल हमें लेना है जिससे हम भगवान का अभिषेक करेंगे और चंद्र भगवान का भी अभिषेक करेंगे। ठीक है, इसके अलावा जो नॉर्मल हमारा पूजा सामग्री होती है, जैसे रोली, चंदन और आरती करने के लिए कपूर लिया है, ये अबीर है, अबीर गुलाल ले लीजिए, सिंदूर ले लीजिए, हल्दी ले लीजिए, फिर हम कलावा ले लेंगे, दक्षिणा ले लेंगे और माता रानी के लिए सिंदूर ले लेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर आप माला जप करना चाहते हैं तो आप चाहे तो कमल गट्टे के माला ले सकते हैं, नहीं तो आप अगर कमल गट्टे का माला नहीं है तो स्फटिक के माला से भी माला जप कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए चंद्र भगवान के लिए हम एक चांदी की कॉइन ले लिया है। ये बहुत पुराना कॉइन है मेरे पास एक, तो मेरे सास ने मुझे दिया था, तो इसी कॉइन से जो ना मैं पूजा के लिए यही कॉइन यूज करती हूँ। इसके अलावा हम इत्र ले लेंगे। तो ये थी वो सारे सामग्री जो हमें शरद पूर्णिमा की पूजा में लगती है। बहुत ही सरल उपाय से बहुत ही बढ़िया पूजा आप सभी लोगों के साथ शेयर करूंगी बहुत जल्दी, तो उस वीडियो को देखना भी बिल्कुल ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को हैप्पी sharad purnima।